इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, अभी अभी मौसम विभाग की तरफ से बड़ी खबर आ रही है। Mumbai में आज भी तेज बारिश का अलर्ट जारी। अब तक 43 लोगों की मौत। Mumbai में बारिश का सिलसिला बीते कई दिनों से जारी है। Mumbai मौसम विभाग ने आज भी भारी बारिश की चेतावनी जारी की है और इस बार देर से पहुंचे मानसून ने बरसात के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। मंगलवार सुबह 8:30 बजे तक पिछले 24 घंटे में लगभग 375.2 मिमी बारिश दर्ज की गई, जो किसी एक दिन में 5 जुलाई 1974 के बाद दूसरी और 26 जुलाई 2005 के बाद की सबसे भीषण बरसात है। जुलाई माह के पहले 2 दिन में ही रिकॉर्ड 467 मिमी बारिश हुई है। वह जल भराव के कारण देश की आर्थिक राजधानी Mumbai में सड़क से लेकर रेल ट्रैक और आसमान तक यातायात थम जाने से जनजीवन को पूरी तरह ठप हो गया है। Mumbai पुणे में दीवार व नासिक में वाटर टैंक गिरने से करीब 43 लोगों की पूरे महाराष्ट्र में मौत हुई है, जबकि 150 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने बृहन Mumbai महानगर पालिका के आपदा नियंत्रण कंट्रोल रूम का दौरा किया था तथा राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल के अधिकारियों से बातचीत भी की। उन्होंने लोगों से जरूरी होने पर ही बाहर निकलने की अपील की है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि केवल आपात सेवाएं ही शुरू रहेंगी। कई प्राइवेट कंपनियों ने भी अपने कर्मचारियों को छुट्टी अथवा घर से काम करने की इजाजत दे दी है। मौसम विभाग ने अभी 5 जुलाई तक मूसलाधार बरसात जारी रहने की संभावना जताई है, जिसके चलते MBBS आदि में प्रवेश के लिए कागजात सत्यापन 5 जुलाई तक टाल दिया गया है। Mumbai विश्वविद्यालय ने भी BSc computer science की परीक्षाएं स्थगित कर दी है और मुख्यमंत्री ने भी विधायक आवासों के लिए बनने वाली नई बिल्डिंग का शिलान्यास समारोह टाल दिया है। BMC के अतिरिक्त आयुक्त अश्विनी जोशी के मुताबिक आपदा नियंत्रण कंट्रोल रूम को जलभराव व हादसों की 3593 शिकायतें मिली है। पालिका ने 53 स्थानों पर पानी निकालने के लिए 1400 पंप भी लगाए हैं। विधानसभा में मानसून सत्र के आखिरी दिन मंगलवार को पूर्व उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने मलाड में दीवार हादसे का मुद्दा उठाकर शिवसेना की सत्ता वाली BMC को भंग करने की भी मांग की थी। इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर जरूर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले। धन्यवाद।